तो आज हम लोग देखेंगे यूपी बोर्ड कक्षा 8 गणित का अभ्यास 1 का एफ। इससे पहले कल वाले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था 1 का ई कंप्लीट कर लिया था। तो 1 का एफ लगाने से पहले एक्सरसाइज को कुछ बातें इसमें याद रखना जरूरी है, तो उसको पहले हम लोग देख लेते हैं, फिर एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। और कोशिश आप लोग ये करें कि पूरा वीडियो को देखा करें। अगर आप लोगों को अच्छे से पढ़ाई करना है, कुछ समझना है तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक बिना स्किप किए, बिना भगाए लास्ट तक देखा करें। अगर नहीं देखना है तो शुरू से देखा ही मत, नहीं तो अगर कुछ पढ़ना है, कुछ सीखना है तो शुरू से लास्ट तक आप लोग वीडियो को देखा करें। तो देखते हैं, इसमें हम लोग जानते हैं कि योग का तत्समक अवयव पहले देखते हैं किसको कहते हैं। हम लोग जानते हैं कि कोई भी संख्या हो, कोई भी संख्या हो, या तो उसमें अगर जीरो को हम जोड़ें, चाहे किसी संख्या को जीरो में जोड़ें, तो वही संख्या प्राप्त होता है। जैसे मान लीजिए 1/2 है, अगर इसमें हम जीरो जोड़ें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जीरो का मतलब कुछ नहीं, वही संख्या ही रहेगा। या जीरो में हम किसी संख्या को जोड़ दें,
मान वही रहता है,
तो जीरो का मतलब कोई फर्क पड़ेगा नहीं। तो योग का तत्समक अवयव कहते किसको हैं, इस जीरो को। योग के तत्समक अवयव, योग का जो तत्समक अवयव पूछेगा किसे कहते हैं, तो शून्य को। ये याद रखना है। ऑप्शन में पूछता है योग का तत्समक अवयव क्या है, तो कहेंगे शून्य होता है, बस ये याद रखना है। गुणा का तत्समक अवयव क्या होता है, हम लोग जानते हैं कि कोई संख्या ऐसे दे दिया हो, हम लोग परिमेय संख्या पढ़ रहे हैं तो परिमेय संख्या का उदाहरण लेते हैं। तो कोई संख्या है, अगर उसमें हम एक का गुणा कर दें या एक में हम किसी संख्या का गुणा कर दें तो मान नहीं बदलता है। एक में किसी संख्या का गुणा कर दें तो वही मान रहता है। तो इसी एक को हम कहते हैं गुणा का तत्समक अवयव। तो ये होता है। अगर कोई पूछता है योग का तत्समक अवयव तो हम बताएंगे शून्य, कोई पूछेगा गुणा का तत्समक अवयव तो बताएंगे एक होता है। अब देखते हैं योगात्मक प्रतिलोम क्या होता है और गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है। योगात्मक प्रतिलोम का मतलब उसका, जैसे मान लीजिए कोई संख्या दिया है, उसमें हम ऐसा संख्या जोड़ दें कि उसका मान जीरो हो जाए, उसी को हम योगात्मक प्रतिलोम कहते हैं। जैसे यहाँ मान लीजिए लिखा हुआ है माइनस दो, तो माइनस दो में हम क्या जोड़ेंगे अपने तरफ से कि ये जीरो हो जाए। तो जानते हैं ये माइनस दो है तो इसमें अगर हम प्लस दो जोड़ दें तो मान जीरो हो जाएगा। तो यही जो जोड़ेंगे उसी को हम योगात्मक प्रतिलोम कहते हैं। अब ऐसे आप लोग समझिए कि वही संख्या चिन्ह बदल देंगे वही योगात्मक, माइनस दो का योगात्मक प्रतिलोम प्लस दो हो जाएगा, प्लस दो का योगात्मक प्रतिलोम माइनस दो हो जाएगा। ऐसे मान लीजिए और Example लेते हैं योगात्मक प्रतिलोम के लिए। ऐसे लिया लिखा हुआ है प्लस एक बट्टे दो, इसका योगात्मक प्रतिलोम हो जाएगा माइनस एक बट्टे दो, चिन्ह बदल देंगे। अगर माइनस एक बट्टे दो का योगात्मक प्रतिलोम पूछेगा तो प्लस एक बट्टे दो। ऐसे मान लीजिए लिखा हुआ है प्लस तीन बट्टे दो, इसका योगात्मक प्रतिलोम बताइए तो प्लस तीन बट्टे दो है तो चिन्ह बदल देंगे, माइनस तीन बट्टे दो हो योगात्मक प्रतिलोम। अगर माइनस तीन बट्टे दो का पूछता है तो प्लस तीन बट्टे दो, यानी कि चिन्ह बदल देंगे, संख्या वही रहेगा, उसी को योगात्मक प्रतिलोम कहते हैं। परिभाषा योगात्मक प्रतिलोम का होता है कि हुई संख्या में हम ऐसी संख्या जोड़ दें कि योगफल जीरो हो जाए तो उसी जोड़ने वाले संख्या को ही या उसी दोनों संख्याओं को ही एक दूसरे का योगात्मक प्रतिलोम कहते हैं। एक दूसरे के दोनों योगात्मक प्रतिलोम है। गुणात्मक प्रतिलोम देखते हैं क्या होता है। हाँ, एक चीज और, एक बात और ध्यान रखेंगे, जीरो का योगात्मक प्रतिलोम अगर पूछता है, जैसे मान लीजिए यहाँ तीन बटे चार का अगर पूछता है, ये प्लस में है तो माइनस तीन बटे चार हो जाएगा, लेकिन जीरो का योगात्मक प्रतिलोम जीरो ही होता है, इसको याद रखेंगे। ये देखते हैं गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है। किसी दी गई संख्या में, जैसे मान लीजिए दो बटे तीन लिखा हुआ है, किसी दी गई संख्या में हम ऐसे संख्या से गुणा कर दें कि गुणनफल एक हो जाए तो उसी दोनों संख्याओं को एक दूसरे का गुणात्मक प्रतिलोम कहते हैं। जैसे मान लीजिए दिया दो बटे तीन, इसमें हम किससे गुणा कर दें, ये संख्या को बदल के, मतलब ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर कर करके हम गुणा कर देंगे। ऐसे दो बटे तीन है तो तीन बटे दो से गुणा कर दिए तो मान आ जाएगा, देखिए दो से दो कट गया एक बार में, तीन से तीन कट गया एक बार में, तो मान आ गया कितना, एक। तो वही है गुणात्मक प्रतिलोम। किसी दी हुई संख्या में ऐसी संख्या से गुणा कर दें कि मान एक हो जाए तो इन्हीं दोनों को एक दूसरे का गुणात्मक प्रतिलोम कहते हैं। अब ऐसे समझेंगे गुणात्मक प्रतिलोम। जैसे मान लीजिए दिया दो बटे तीन, तो इसको ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर कर देंगे, यही गुणात्मक प्रतिलोम। दो बटे तीन है तो तीन बटे दो लिख दिए, हो गया गुणात्मक प्रतिलोम। ऐसे दे दिया मान लीजिए माइनस तीन बटे चार, तो नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे कर देंगे, यही गुणात्मक प्रतिलोम हो गया। ऊपर जाएगा ये तो माइनस पहले से है तो ऐसे रहने देंगे, माइनस तीन बटे चार है तो चार बटे तीन हो गया। तो ये हो गया गुणात्मक प्रतिलोम। अगर पूछता है शून्य का गुणात्मक प्रतिलोम तो शून्य का गुणात्मक प्रतिलोम नहीं होगा, क्योंकि शून्य में किसी भी संख्या का हम गुणा करके एक नहीं प्राप्त कर सकते हैं। और रूल क्या होता है कि दोनों का गुणा करने पर मान एक आ जाए, तो शून्य का गुणात्मक प्रतिलोम नहीं होता है, ये याद रखेंगे। योगात्मक प्रतिलोम में शून्य का योगात्मक प्रतिलोम शून्य ही होता है, तो ये याद रखेंगे। योग का तत्समक अवयव शून्य को कहते हैं, गुणा का तत्समक अवयव एक को कहते हैं। योगात्मक प्रतिलोम में चिन्ह बदल देते हैं संख्याओं का, प्लस में है तो माइनस में कर देंगे, माइनस में है तो प्लस में कर देंगे। गुणात्मक प्रतिलोम में नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे कर देते हैं, तो ये हमको याद रखना है। इसके बाद एक्सरसाइज देखेंगे। एक बात और इसमें गुणात्मक प्रतिलोम में ध्यान रखते हैं, जैसे मान लीजिए अगर इस गुणात्मक प्रतिलोम को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, जैसे मान लीजिए दो बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम पूछ रहा है, तो इसको दो तरह से लिखते हैं। हमने बताया नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे, या तो इसको तीन बटे दो लिखा, दो बटे तीन को ऊपर करके उसको नीचे तो तीन बटे दो, या इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं दो बटे तीन पर माइनस एक। इसको नहीं बदलेंगे, अगर दो बटे तीन ऐसे वही रहने दें और माइनस एक लिख दें तब भी उसका गुणात्मक प्रतिलोम हो जाएगा, तो ये ध्यान देंगे। अब वन का एफ एक्सरसाइज देखते हैं, ये याद रखना बहुत ज़रूरी है, तो देखते हैं। तो अब एक्सरसाइज वन का एफ देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नांकित कथनों के सम्मुख सत्य या असत्य जो सही हो लिखिए। तो देखते हैं इसमें कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। जैसे कि दिया पहले पहला क्वेश्चन माइनस छः बटे सात प्लस छः बटे सात परिमेय संख्या नहीं है, जबकि हम लोग इससे पहले वाले अभ्यास में हमने बताया था कि दो परिमेय संख्याओं का योगफल भी परिमेय संख्या होता है, जबकि देखो ये कह रहा है कि परिमेय संख्या नहीं है, इसका मतलब ये हो जाएगा असत्य, क्योंकि ये ये असत्य हो जाएगा, क्योंकि कहना है कि परिमेय संख्या नहीं है, जबकि दो परिमेय संख्याओं का योगफल परिमेय संख्या होता है, इसलिए। दूसरा देखते हैं, परिमेय संख्याओं में योग का तत्समक अवयव शून्य है। अभी हमने बताया इससे पहले कि योग का तत्समक अवयव शून्य को कहते हैं, ये भी कह रहा है, तो ये सत्य हो जाएगा। तीसरा देखते हैं, परिमेय संख्या शून्य का योगात्मक प्रतिलोम नहीं होता। हमने बताया कि शून्य का योगात्मक प्रतिलोम शून्य होता है, जबकि यह कह रहा है कि प्रतिलोम शून्य का नहीं होता है, तो ये असत्य हो जाएगा। इसलिए हम कहते हैं कि वीडियो को आप लोग बार बार भगा के मत देखा, पूरा देखा। पूरा देखेंगे तो हमने हर एक चीज बताया वो समझ में सही से आएगा। आगे देखते हैं, किसी परि, किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का योगात्मक प्रतिलोम एक धनात्मक परिमेय संख्या होती है, ये भी सत्य है, क्योंकि जो ऋणात्मक परिमेय संख्या होगा उसका योगात्मक प्रतिलोम धन में हो जाएगा, मतलब माइनस वाले का योगात्मक प्रतिलोम प्लस और प्लस वाले का माइनस होता है, तो ये भी सत्य है। फिर परिमेय संख्या में घटाने का तत्समक अवयव शून्य है। हमने बताया कि परिमेय संख्या में योग का तत्समक अवयव शून्य होता है, जबकि यहाँ घटाने का दिया, तो ये असत्य हो जाएगा। फिर छठवां क्वेश्चन देखते हैं, परिमेय संख्या में गुणा का तत्समक अवयव एक होता है। हमने बताया भी योग का तत्समक अवयव शून्य और गुणा का तत्समक अवयव एक होता है, तो ये सत्य हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन, एक ऋणात्मक परिमेय संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम एक ऋणात्मक परिमेय संख्या होती है, ये भी सत्य है। ये है सत्य, क्योंकि कह रहा है किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का गुणात्मक ऋणात्मक प्रतिलोम क्या होता है, हमने बताया कि उसी का ऊपर का नीचे कर देते हैं। जैसा मान लीजिए माइनस दो बट्टे तीन है तो नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे कर देंगे तो माइनस तीन बट्टे दो हो जाएगा, यानी कि ऋणात्मक है तो ऋणात्मक में ही रहेगा। तो एक ऋणात्मक परिमेय संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम एक ऋणात्मक परिमेय संख्या होती है, सत्य हो गया। आगे देखते हैं आठवां, यदि परिमेय संख्या x का योगात्मक प्रतिलोम x है तो x बराबर जीरो। कह रहा है कि कोई परिमेय संख्या x है, उस, उसका योगात्मक प्रतिलोम भी x है, तो क्या x बराबर जीरो है? मतलब x में अगर हम जीरो जोड़ेंगे तभी x आएगा। तो ये वही कह रहा है कि x का योगात्मक प्रतिलोम x है, जब x के जगह पर हम क्या रखेंगे जीरो, उसका योगात्मक प्रतिलोम जो होगा जीरो, तो ये भी सत्य है।
आगे देखते हैं निम्नांकित को अपनी, अब ये पहला क्वेश्चन में जो सत्य असत्य था ये आठ क्वेश्चन हमने बता दिया। अब दूसरा क्वेश्चन इसमें दिया है एक्सरसाइज का, निम्नांकित को अपनी अभ्यास पुस्तिका पर उतार कर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो देखते हैं रिक्त स्थान कैसे भरते हैं। यहाँ देखिए ध्यान देंगे, पहला क्वेश्चन दिया माइनस पाँच बटे बारह प्लस करके खाली जगह और बराबर करके माइनस पाँच बटे बारह। तो हम जानते हैं कि ये देखिए माइनस पाँच बटे बारह इधर भी है और बराबर करके माइनस पाँच बटे बारह भी है। तो हम माइनस पाँच बटे बारह में क्या जोड़ेंगे कि माइनस पाँच बटे बारह ही रह जाए, यही। तो हमने अभी शुरू में बताया था कि जीरो को किसी संख्या में जोड़ेंगे तो मान नहीं बदलता है, वही रहता है। तो हम यहाँ भर देंगे क्या, जीरो, क्योंकि इसमें जीरो जोड़ेंगे तो वही रहेगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, माइनस चार बटे पाँच है और यहाँ माइनस लगाया हुआ है, यहाँ भर के बराबर जीरो आना है। तो हम लोग जानते हैं कि योगात्मक प्रतिलोम से अगर माइनस चार बटे पाँच में प्लस चार बटे पाँच जोड़ दें तो जीरो हो जाएगा। जैसा मान लीजिए अगर यहाँ माइनस दो दिया हो तो हम इसमें प्लस दो जोड़ना पड़ेगा हमको, तभी जीरो आएगा, वही संख्या चिन्ह बदल के। तो यही यहाँ माइनस चार बटे पाँच में हमको अगर प्लस चार बटे पाँच जोड़ना जीरो होगा, तो प्लस चार बटे पाँच के लिए यहाँ एक माइनस दे दिया है, तो यहाँ माइनस चार बटे पाँच हमको भरना पड़ेगा, क्योंकि एक माइनस पहले दिया, हम एक माइनस और लगाएंगे तभी माइनस माइनस प्लस होगा। तो माइनस चार बटे पाँच और प्लस चार बटे पाँच बराबर जीरो, तो यहाँ हमको भरना है माइनस चार बटे पाँच। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, एक बटे माइनस दो पर ये माइनस एक दिया है तो बराबर ये किसके बराबर है, तो हमने गुणात्मक प्रतिलोम में शुरू में बताया है कि गुणात्मक प्रतिलोम को कैसे लिखते हैं। मान लीजिए कोई गुणात्मक प्रतिलोम ऐसे दो बटे तीन है, इसका गुणात्मक प्रतिलोम हम लिख सकते हैं दो तरह से, एक तो नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे, या इसी का एक लिख सकते हैं हम क्या, दो बटे तीन ही रहने देंगे और उस पर माइनस एक लिख देंगे, ऐसे लिख सकते हैं। तो वही यहाँ देखिए एक बटे माइनस दो पर माइनस एक, तो एक बटे दो पर ये वाला है, हम ये वाला भी लिख सकते हैं ऐसे। तो देखिए एक बटे माइनस दो है पर माइनस एक है, इसी को हम लिख सकते हैं माइनस दो बटे नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे भी लिख सकते हैं। तो ये जब नीचे से ऊपर जाएगा तो माइनस दो हो जाएगा और बटे नीचे एक होगा, एक का मतलब नीचे कुछ नहीं, केवल माइनस दो भर देंगे। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, इसमें है माइनस दो बटे तीन गुणे तीन बटे चार पर माइनस एक, यहाँ क्या भरना है, तो इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा और यहाँ माइनस दो है, दो से चार कैंसिल होगा दो बार में, तो यहाँ बचेगा क्या हमारा, यहाँ बच गया दो तीन ऊपर का कट गया, एक रहता है, हम लिखेंगे माइनस एक और गुणे यहाँ भी एक ही बचा, पूरा कट गया तो और नीचे दो बचा है और ऊपर ये माइनस एक ऐसे दिया हुआ है, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो गुणा कर लेंगे ऊपर का ऊपर में नीचे का नीचे में, तो एक का एक में गुणा माइनस एक ही रहेगा बटे दो ही रहेगा और इस पर ऐसे दिया हुआ है माइनस एक, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, तो अभी हम बताए हैं कि या तो इसको माइनस एक ऊपर लिख दें या तो ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर कर सकते हैं इसको, तो हम ऐसे भी इसको लिख सकते हैं माइनस दो, ये ऊपर जाएगा तो ये एक नीचे आएगा तो माइनस दो हो जाएगा, एक नीचे नहीं लिखते हैं तो ऐसे हो जाएगा, तो हम यहाँ भर देंगे माइनस दो। एक बात हम हमेशा गुणात्मक प्रतिलोम में ध्यान रखेंगे, गुणात्मक प्रतिलोम जैसे दो बटे तीन मान लीजिए दिया हुआ है तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम हम लिख सकते हैं तीन बटे दो, ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर, या इसी को हम लिख सकते हैं क्या दो बटे तीन पर माइनस एक, इसी को या तो ऐसे लिख दो दो बटे तीन पर माइनस एक, नहीं तो तीन बटे दो करना तो माइनस एक नहीं लिखना पड़ेगा। तो ये बात हमेशा ध्यान में आप लोग रखेंगे। तो इसमें देखिए दिया तीसरा में छह क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रत्येक स्थिति में x का मान बताइए। तो पहला हल करके देखते हैं, ऐसे बारी बारी सब हल करेंगे। तो दिया हुआ है दो बटे तीन गुणे एक्स बराबर वन, तो x का मान निकालना तो हम जानते हैं जिसका मान निकालना रहता है उसी को बराबर के एक तरफ रहने देंगे, बाकी दूसरे वाले को दूसरे तरफ भेज देते हैं, जो भी संख्या उससे ज़्यादा होगा। तो हम देखेंगे तो दो बटे तीन को बारी बारी से उधर भेजेंगे, तो हम लोग जानते हैं कि बराबर को उधर भेजते हैं कैसे, अगर कोई संख्या भाग में है तो गुणा में जाएगा, अगर गुणा में है तो भाग में जाएगा, उधर बराबर के उधर जाएगा तो प्लस में है तो माइनस में, माइनस में है तो प्लस में। तो देखते हैं तो यहाँ से हम पहले तीन को नीचे से उधर भेजेंगे तो ये भाग में है, उधर जाएगा तो गुणा करेगा, यहाँ बच जाएगा दो गुणे एक्स इक्वल ये एक गुणे ये तीन इधर भाग कर रहा था, इधर आया तो गुणा किया। हमको x का मान निकालना है तो दो को भी इधर इधर भेजना पड़ेगा बराबर के, तो दो इधर गुणा कर रहा है, बराबर के उधर जाएगा तो भाग करेगा, यहाँ बचेगा x इक्वल ये एक गुणे तीन है बटे ये दो गुणा कर रहा था, इधर आया तो भाग किया, यही x का वैल्यू हो जाएगा x इक्वल एक का तीन में गुणा तीन बटे दो, ये आंसर हो गया। सेकेंड क्वेश्चन को हल करके देखते हैं।
तो माइनस तीन बट्टे चार है, x का वैल्यू फाइंड करना है, मतलब x का वैल्यू निकालना है, तो ये प्लस में दिया है, जब प्लस माइनस में रहता है और पूरा संख्या एक साथ उधर भेज देंगे। तो देखिए x का ये इधर माइनस तीन बट्टे चार है, जब उधर जाएगा तो प्लस तीन बट्टे चार हो जाएगा, यहाँ x इक्वल बचेगा, ये माइनस तीन बट्टे चार को जब उधर भेज देंगे तो प्लस तीन बट्टे चार हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। अब यहाँ ये नहीं करेंगे कि चार इधर भाग में हो तो उधर गुणा में भेज दिए, नहीं, यहाँ प्लस और माइनस चिन्ह रहेगा तब नहीं, ऐसे यही गुणा में रहता तब ये भाग को पहले भेजते उधर, यहाँ प्लस चिन्ह है तो इसलिए पूरे को एक साथ भेजना पड़ेगा। या हम लोग ऐसे भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। अभी एक और तरीका बता रहे हैं, इसको हल करते हैं पहले। यहाँ देखिए गुणा में है तो बारी बारी से भेजेंगे, तो यहाँ x गुणे ये माइनस पाँच है, ये ये नीचे चार था भाग में तो इधर आएगा तो गुणा में जाएगा चार। यहाँ माइनस पाँच को भी उधर भेजना है, इधर गुणा में इधर भाग में जाएगा, तो x इक्वल हो जाएगा एक का चार में गुणा चार बटे माइनस पाँच, इधर आया तो माइनस पाँच, तो चार बटे माइनस पाँच लिखा चाहे माइनस चार बटे पाँच लिखा, एक ही हुआ बात। ऐसे इसको देखते हैं, माइनस से माइनस काट देंगे, गुणा में है तो बारी बारी से भेजेंगे, तो x गुणे सिक्स इक्वल वन है, सात इधर भाग कर रहा है, इधर आएगा तो गुणा करेगा। फिर यहाँ x इक्वल एक का सात में गुणा सात हो गया, ये छः इधर गुणा कर रहा है तो इधर आएगा तो भाग करेगा, ये आंसर हो गया। इसको देख लेते हैं, x का वैल्यू निकालना है तो इसी को सॉल्व कर देना है, तो चार से चार को काट देंगे एक बार में, ये भी एक बार में कट गया, माइनस से माइनस कट गया, पाँच एक बार में एक बार में, ऊपर भी एक नीचे भी एक, इधर x है, x का वैल्यू यही है, एक में एक से भाग करेंगे तो एक ही होगा, या इसी को ऐसे लिख सकते हैं x इक्वल वन, ये आंसर हो गया। ये देखते हैं, ये प्लस और माइनस का गुणा होगा तो माइनस सात बटे छः और ये प्लस सात बटे छः इक्वल एक्स, एक ही संख्या प्लस और माइनस में रहा तो हम जानते हैं जीरो हो जाता वैल्यू, तो यहाँ लिख देंगे जीरो इक्वल एक्स या एक्स इक्वल जीरो, ये आंसर हुआ। एक तरह से और इसको सॉल्व कर सकते थे, ये तो समीकरण जैसा हम सॉल्व किए हैं, ये योगात्मक और गुणात्मक प्रतिलोम जो बताएं हम उसके आधार पर, जैसे मान लीजिए गुणात्मक प्रतिलोम हम लोग जानते हैं कि किसी संख्या में ऐसे संख्या से गुणा कर दें कि उसका मान एक हो जाए, तो एक होगा तो गुणात्मक प्रतिलोम, और किसी संख्या में ऐसा संख्या जोड़ दें कि योगफल जीरो हो जाए तो योगात्मक प्रतिलोम होता है। तो देखते हैं दो बटे तीन में किसका गुणा करेंगे कि एक हो जाए, तो दो बटे तीन में तीन बटे दो इसी का उल्टा करना पड़ेगा। गुणात्मक प्रतिलोम में क्या होता है, उल्टा दो बटे तीन है तो तीन बटे दो, तो देखिए तीन बटे दो आ जाएगा। योगात्मक प्रतिलोम में जीरो होता है, योगात्मक प्रतिलोम हम जानते हैं माइनस में है तो प्लस होगा, प्लस में है तो माइनस, माइनस तीन बटे चार का प्लस तीन बटे चार हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, योगात्मक ये गुणा गुणा है मतलब गुणात्मक प्रतिलोम दिया तो माइनस पाँच बटे चार हो तो उल्टा कर देंगे, चार बटे माइनस पाँच हो जाएगा। देखिए या माइनस चार बटे पाँच लिख सकते हैं, इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं तब भी सही है। इधर देखते हैं गुणात्मक प्रतिलोम है, ये छः बटे सात दिया है तो सात बटे छः हो जाएगा। देखिए ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, ये भी गुणात्मक प्रतिलोम है। पाँच बटे चार, यहाँ एक्स है, चार बटे पाँच, दोनों का गुणा हुआ तो सबका वैल्यू वन हो जाएगा। यहाँ देखते हैं ये दोनों एक ही में दे दिया है, एक्स का वैल्यू फाइंड करना है, कुछ अपने तरफ से नहीं लिखना, तो प्लस में है माइनस में है, तो हम जानते हैं योगात्मक प्रतिलोम जीरो होता है और यहाँ गुणात्मक प्रतिलोम एक होता है, तो ऐसे हो जाएगा आंसर। नहीं तो ऐसे सॉल्व करके भी कर सकते हैं, दोनों तरीके से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर क्वेश्चन है, निम्नांकित परिमेय संख्याओं के योगात्मक प्रतिलोम बताइए। तो केवल आंसर में इसको योगात्मक प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम जो पूछेगा उसको लिखना है। तो योगात्मक प्रतिलोम हम बताए हैं कि वही संख्या रहेगा, उसका चिन्ह प्लस का माइनस और माइनस का प्लस करके लिख देंगे, वही योगात्मक प्रतिलोम होता है। जैसे ये पहले का है तो यहाँ लिखेंगे योगात्मक प्रतिलोम बराबर ये प्लस एक बटे दो है तो माइनस एक बटे दो लिख देंगे, यही योगात्मक प्रतिलोम हो गया। इसका लिखना है माइनस तीन बटे आठ है तो माइनस तीन बटे आठ का हो जाएगा प्लस तीन बटे आठ योगात्मक प्रतिलोम। इसका है, हम बताए थे शुरू में कि जीरो का योगात्मक प्रतिलोम जीरो ही होता है तो जीरो लिख देंगे। ये देखते हैं तो ऊपर नीचे माइनस कट जाएगा, तो ये हो गया प्लस चार बटे सात, प्लस चार बटे सात का हो जाएगा माइनस चार बटे सात। योगात्मक प्रतिलोम में हम जानते हैं चिन्ह बदल के प्लस रहेगा तो माइनस, माइनस रहेगा तो प्लस, वही लिखना है। अब योगात्मक प्रतिलोम हो गया, चार क्वेश्चन दिया था चौथे में, पांचवें में दिया है छह क्वेश्चन दिया है। इसमें पूछ रहा है निम्नांकित, पांचवें में निम्नांकित परिमेय संख्याओं के गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। गुणात्मक प्रतिलोम हम लोग जानते हैं नीचे का ऊपर और ऊपर का नीचे लिख देते हैं तो वो गुणात्मक प्रतिलोम हो जाता है। तो देखते हैं, तो यहाँ लिखेंगे गुणात्मक प्रतिलोम बराबर ये आठ बटे तेरह है तो गुणात्मक प्रतिलोम नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे हो जाता है। आठ बटे तेरह तो तेरह बटे आठ हो गया। इसका माइनस छः बटे उन्नीस है तो उन्नीस ऊपर जाएगा, छः नीचे आएगा, माइनस जैसे है वैसे रहने देंगे तो माइनस उन्नीस बटे छः हो जाएगा, ये आंसर हो गया। इसका देखते हैं सत्रह बटे माइनस सोलह है तो सोलह जब ऊपर जाएगा तो हो जाएगा सोलह बटे माइनस सत्रह, ये माइनस सोलह सत्रह ऊपर माइनस सोलह नीचे तो ऊपर जाएगा तो या तो पूरा ले जा सकते हैं माइनस सोलह बटे सत्रह, या माइनस रहने भी देंगे तो सोलह बटे माइनस सत्रह, या इसी को लिख सकते हैं माइनस सोलह बटे माइनस चाहे नीचे रहे चाहे ऊपर रहे उससे नहीं मतलब है, बात एक ही हुआ। यहाँ देखते हैं जब एक संख्या है तो हम लोग जानते हैं कि सभी संख्याओं के नीचे एक रहता है तो नीचे का ऊपर ऊपर का नीचे कर देना है, तो इसको लिखेंगे तो माइनस एक बटे नौ हो जाएगा। इसका लिखेंगे तो गुणात्मक लिख रहे हैं, इसके भी नीचे एक होता है तो नीचे का ऊपर ऊपर का नीचे कर देंगे तो एक बटे सत्रह हो जाएगा। इसका देखते हैं, इसका गुणा में दिया तो पहले हल कर लेते हैं इसको, हम लोग गुणा में हल करना जानते हैं। दो से ये चार कट जाएगा दो बार में, तो ऊपर हो गया, पहले एक बार लिखते हैं इसको, तो ये संख्या हो गया नौ बटे पाँच दूना दस, ये नौ बटे दस है तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम हो जाएगा, गुणात्मक प्रतिलोम आप लोग पूरा लिख लेंगे इसको, बराबर हो जाएगा नौ बटे दस है ये संख्या तो नीचे का ऊपर ऊपर का नीचे दस बटे नौ हो जाएगा, ये आंसर हो गया। कुछ नहीं करना है, बहुत इजी है। एक एक बात को आप लोग ध्यान से सुनेंगे, पूरा वीडियो देखेंगे तभी बात समझ में आएगी। और कोई भी चीज़ बहुत आसान ये नहीं कि आप लोग जानते हैं कि हम ये क्वेश्चन जान रहे हैं तो इसको नहीं देखते हैं। हम जो भी चीज़ बताएंगे उसको आप लोगों को ध्यान से सुन के याद रखना है, वही जो हम बोलेंगे वही बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो वीडियो को पूरा देखा करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये देखिए छठवां क्वेश्चन जो दिया है, सरल कीजिए, एक ही क्वेश्चन दिया है इसमें। तो माइनस बत्तीस गुणे पाँच बटे माइनस चौदह गुणे माइनस तीन बटे माइनस बीस गुणे जीरो गुणे माइनस तेरह बटे पाँच। तो देखिए सभी लोग इसको जब ध्यान से देखेंगे तो इसको हल करना जरूरी है ही नहीं, क्योंकि हम लोग जानते हैं जीरो बीच में दे दिया गुणा में, हम जानते हैं जीरो में किसी भी संख्या का गुणा कर दीजिए तो पूरा वैल्यू क्या हो जाता है, जीरो। तो देख रहे हैं ये सब ऐसे क्वेश्चन दिया हुआ, बीच में जीरो भी है, सब एक दूसरे में गुणा के रूप में दिए हुए हैं एक दूसरे के साथ। तो हम जानते हैं जीरो से कि, कितना भी संख्या दे दे, जीरो का जब गुणा होगा तो सब जीरो हो जाएगा। तो इसका आंसर डायरेक्ट ऐसे लिखेंगे जीरो, यही आंसर हो जाएगा। तो एक्सरसाइज वन का एफ आज खत्म होता है, फिर कल देखेंगे इसके बाद का एक्सरसाइज। और आप लोग एक बार फिर रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखा करो, तभी समझ में आएगा, नहीं देखना है तो पहले ही वीडियो को छोड़ दिया करना।